हेलो एफ्रिवन वेलकम बैक टू माई चैनल आज हम लोग बात करेंगे हेर फॉल के बारे में हेर फॉल यानि की बालों का जणना गंजापन बालों का पतला होना या फिर बालों का घना नहीं होना ये बहुत लोगों की प्रॉबलम होती है इसलिए आज मैं आपके साथ सेर कर अबरने वाली हूं एक आयुरवेधिक हेर ओईल जो आपके बालों को जड़ों से मजबूत करता है जिसे आपकी हेरफॉल कंट्रोल होती है और आपके बालों की ग्रोथ को बढ़ता है और बनाने के लिए हमको किन किन इंग्रिडियंट्स की ज़रूरत होगी हमें चाहिए दो तरह के ओईल पहला है कोकेनेट और दूसरा है कैस्ट्रो और फिर हमें चाहिए तीन तरह के सीट्स पहला है मेथी दाना यानिकी फेनेग्रिक सीट्स दूसरा है तिल यानिकी सेसमे सीट्स और तीसरा है कॉलांजी यानिकी अनियन सीट्स और फिर हमें चाहिए अनियन आ 200 ग्राम कोकोनेट ओयल को पहले किसी पैन में गरम कर लीजिए लो हीट आगे का शारा पुरोशेश हम लो हीट पे ही करेंगे जब ओयल का गरम हो जाए तो सबसे पहले हम इसमें डाल देंगे अनियन और पांच मिनट तक इसको पकाएंगे पांच मिनट बाद हम इसमें एड करेंगे जो भी हमारे सीट्स हैं वो मेथी दाना, तील और कुलॉंजी अब इसको 10 मिनट तक ऐसे ही पकाएंगे और बीच बीच में चम्मत चलाते रहेंगे 10 मिनट बाद हम इसमें एड करेंगे आमला पाउडर और करी लिप्स पाउडर और फिर 10 मिनट तक इसको पका लेंगे 10 मिनट बाद गैस को बंद कर दीजिए और इसको हीट से निकाल दीजिए हीट से निकालने के बाद हम इसमें एड करेंगे कपूर यह ठंडा हो जाएगा तब इसे किसी भी कॉटन के कपड़े से अच्छे से छान लीजिए और किसी भी क्लीन कंटेनर में स्टोर करके रख लीजिए फिर फाइनली हम इसमें एड करेंगे केश्ट्रो ओई और विटामिन E की कैपसूल एड करके इसको अच्छे से से शेक कर लीजिए और यह हो गया आपका आईरवेधिक हेर ओई रेडी इस ओईल को आपको वीक में टू से थ्री टाइम यूज करना है रात में शोने से पहले इस ओईल को लेकर अपने सर पे 10 से 15 मिनट के लिए अच्छे से हलके हाथों से मसाज कर लीजिएगा और नेक्स्ट मॉर्णिंग आप अपने हेर को वाश कर लीजिएगा यह हेर ओईल में एंटी ऑक्सिजेंट है विटामिन सी विटामिन ई विटामिन के आयरन है और इसमें ऐसे बहुत सारे चीज़े है जो आपके बालों को लंबा घाना और मजबूत बनाएगा तो यह था मेरे आज का आयरवेदिक हेर ओल बनाने का रेसिपी अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगे है तो इसको लाइक कर दीजे शेयर कर दीजे और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे ऐसे बहुत सारे एजियर एफेक्टिव होम रेमेडी देखने के लिए